मंत्री जी को आया गुस्सा, पुलिस वाले ने जड़ दिया थप्पड़। नमस्कार, मैं हूं Journalist Rajan और आज की हमारी खबर इसी से रिलेटेड है। अब आप भी सोच रहे होंगे कि आखिर मंत्री जी को गुस्सा क्यों आया और पुलिस वाले ने थप्पड़ क्यों जड़ दिया। तो सबसे पहले आपको बता दें कि ये दोनों मामले अलग-अलग हैं। जी हाँ, पहला मामला योगी सरकार के राज्य मंत्री गिरीश चंद्र यादव से जुड़ा हुआ है, जो कि पत्रकार के सवाल पूछने पर आग बबूला हो जाते हैं, गुस्सा हो जाते हैं और उसे ठीक करता ठीक कर डालने तक की धमकी दे डालते हैं। वहीं दूसरा मामला योगी सरकार की पुलिस का है। पुलिसकर्मी किस तरह से एक पत्रकार के सवाल पूछने पर थप्पड़ बरसा देते हैं और अपशब्दों की बौछार कर देते हैं। जी हाँ, दोनों तस्वीरें हम आपको स्क्रीन पे दिखाएंगे। आप देखिए, योगी सरकार के राज्य मंत्री बीजेपी के सदस्यता अभियान को लेकर के पत्रकार वार्ता कर रहे थे। इस दौरान एक सीनियर जर्नलिस्ट ने उनसे एसटीपी भ्रष्टाचार के मामले में सवाल कर लिया, जिसके बाद मंत्री जी आग बबूला हो जाते हैं, क्रोधित हो जाते हैं और पत्रकार को ठीक कर डालने तक की धमकी दे डालते हैं। ये वीडियो सारे चैनलों पे चल रहा है, बड़ी तेजी से सोशल मीडिया पे वायरल भी हो रहा है। अब दूसरा वीडियो हम आपको दिखाते हैं, जो कि जौनपुर के सुरेरी थाना क्षेत्र के जगदीशपुर गांव का है। यहाँ पे जमीनी विवाद था और जमीनी विवाद में एक पक्ष ने डायल 112 पर फोन करके पुलिस को सूचना दी। पुलिस मौके पे पहुंचती है, जिसमें एक पुलिसकर्मी की खाकी का बटन भी खुला रहता है और साथ ही नेम प्लेट भी नदारद रहता है। दबंग अंदाज में चुलबुल पांडे जैसे पुलिसकर्मी को देख एक स्थानीय पत्रकार ने उनसे सवाल पूछ लिया कि आपका नेम प्लेट कहाँ है, जिसके बाद उस पुलिसकर्मी के साथ मौजूद दूसरे पुलिसकर्मी को गुस्सा आ जाता है और गुस्सा इस कदर आता है कि वो अपना नेम प्लेट दिखाते हुए आगे बढ़ता है और उस पत्रकार को थप्पड़ बरसा देता है। न सिर्फ थप्पड़ मारता है बल्कि उससे अपशब्दों की बौछार भी उसके ऊपर कर देता है, जिसके बाद बताया जा रहा है कि पत्रकार और पुलिसकर्मी के बीच में थोड़ा सा झड़प भी होती है, जिसमें लोग ये बता रहे हैं कि पुलिस की वर्दी शायद फट जाती है। जिसके बाद सिपाही की तहरीर पे पत्रकार के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर लिया जाता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या जिस अंदाज में वह पुलिसकर्मी खाकी की बटन खोले हुए बिना नेम प्लेट के ड्यूटी पर तैनात था, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई क्यों नहीं की गई? मंत्री जी जिस तरह से पत्रकार को देख लेने की धमकी देते नजर आ रहे हैं, तो क्या योगी सरकार के ऊपर कोई कार्रवाई करेगी? सवाल कई हैं। क्या इस सरकार में सवाल पूछना गुनाह हो गया है? पत्रकार अपने आप को सुरक्षित महसूस कब करेंगे? कई सवाल खड़े होते हैं। आपको क्या लगता है? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।
Audio Jungle.